Hey everyone, welcome और welcome back to my channel. शादी सीरीज़ का ये नेक्स्ट ब्लॉग है। लास्ट ब्लॉग में आपने देखा कि हम लोग रेडी होने के लिए आ रहे थे गांव वाले घर में। यहाँ पे हम दोनों मिलके रेडी हो रहे थे। अभी हम लोग रेडी होके पहुँच गए थे और यहाँ पे हम दोनों बहू मिलके हमारी ननद को थोड़ा सा मस्का लगा रहे थे क्योंकि वो नाराज़ हो गई थी। एक्चुअली क्या हुआ था ना, हम लोग रेडी हो रहे थे और काफ़ी ज़्यादा लेट हो गए थे। तो मेरी ननद फ़ोन करके बोल रही थी कि तुम लोग एक काम करो, आज मत आओ, तुम लोग कल आना जब सारे लोग चले जाएंगे, क्योंकि मेरे ससुराल वालों से सब लोग आ रहे हैं और तुम लोग के बारे में पूछ रहे हैं, लेकिन तुम लोग यहाँ पे अभी तक नहीं पहुँचे हो। तो इस चीज़ को लेकर थोड़ी सी वो गुस्सा हो गई थी। तो आके सबसे पहले उन्हें मनाया, उसके बाद यहाँ पे हम लोग आ गए थे डांस करने के लिए।
बाकी बा केकरो से निमन तो अंदर के झांकी बा। कइले बा कमाल हमर लाल घाघरा।
अभी बारात आने वाली है जिसकी प्रिपरेशन में हम थोड़े से बिजी थे, बट उनको मैं लेके आई हूँ ताकि मोना के साथ हम लोग फ़ोटोज़ ले सकें। एक्चुअली क्या था ना, आज हमारा जो मेकअप है वो भी थोड़ा टाइम लगा करने में, साड़ी भी हमारा थोड़ा सा हैवी साइड में था तो उसको भी पहनने में टाइम लगा, हेयर स्टाइल बनाना था और वहाँ पे ना मिरर, मतलब दो छोटे छोटे मिरर में हम लोग रेडी हो रहे थे, तो जिस वजह से भी थोड़ा सा लेट हो गया रेडी होते होते। तो ये दोनों भाई बहन ने काफ़ी सारी बातें हम लोग को सुनाई। और सच बताऊँ तो हम लोग इतना लेट हो गए थे ना कि जब तक हम लोग रेडी होके आ रहे थे, गांव वाले खाना खा के जा रहे थे उस टाइम पे, तो गलती तो हमारी थी कहीं ना कहीं, तो हमें सुननी भी पड़ी। और यहाँ पे मैं आपको डेकोरेशन दिखा रही थी। रोड में बहुत अच्छे से लाइट्स के साथ डेकोरेशन किया हुआ था एंड जहाँ पे मोना बैठी हुई थी वहाँ पे जो फ्लावर का डेकोरेशन था ना, बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा था। हड़बड़ी हो गई थी जिस वजह से पूरी डेकोरेशन आपके साथ मैं शेयर नहीं कर पाई। बहुत ही प्यारा सा बलून्स और फ्लावर के साथ गेट वगैरह भी बनाया गया था, बट वो सब कुछ मैं ब्लॉग में इंक्लूड नहीं कर पाई थी। और यहाँ पे हम सब बाहर वेट कर रहे थे क्योंकि अभी बारात आ रही थी। बारात लाने के लिए जा रहा था ईशान, और ईशान इतना प्यारा लग रहा था ना कि मैं क्या बताऊँ। और ये सारी क्लिप्स मेरी एक ननद शूट कर रही थी। यहाँ पे बहुत ही प्यारा सा फ़ोटो है मेरी और पायल का। सारे बाराती आ गए थे, हमने सबका welcome किया, लेकिन सुभोजीत का जो गाड़ी है ना, अमित वो लेके गए थे गांव में। सारे मंदिर में प्रणाम वगैरह कराने के बाद अमित लेके आए थे सुभोजीत को, मतलब बारात की गाड़ी में ही वो गए थे। एक बहुत ही फनी इंसिडेंट यहाँ पे हुआ था। एक्चुअली हमारे घर में भी बारात आ रही थी, किसी और के घर में भी आ रही थी बारात दूसरे गाँव में। तो गाड़ी उनके यहाँ से पार हो रही थी, हमें लगा कि हमारे घर की गाड़ी है। हम जैसे ही गए welcome करने के लिए, तब तक अमित आके कह रहे थे कि हमारी बारातियों की गाड़ी है नहीं, किसी और की गाड़ी है।
तो फिर हम साइड हो गए। एंड अभी चलो फाइनली सुभोजीत आ गए हैं, तो चलो उनका welcome करते हैं। मैं उनके साथ यहाँ पे बातों में लग गई थी, पीछे से सब आवाज़ दे रहे थे चलो पहले रिचुअल्स करो, तुम तो बातों में ही लग गई। बट मैं क्या कहूँ, मैं सबको यहाँ पे बोल रही थी ना कि अभी सुभोजीत फ्री है, इसके बाद तो शादी हो जाएगी, फिर वो बिज़ी हो जाएंगे और ऐसा फ्री टाइम नहीं मिलने वाला। तो बस उनसे बातें की है। आगे उनकी मासी बैठी हुई थी, उनको मैंने welcome किया, हाई किया। उनकी बहन बैठी हुई थी पास में और एक कज़न थे उनके। तो चलो अभी ना एक रिचुअल जैसे कि मैंने बताया था कि जो पानी का घड़ा हम लोग भर के लेके आए थे उनमें अभी उनको छींटा देना है और हम लोग उनको लेके जाएंगे अंदर। मीन्स हम लोग नहीं लेके जाएंगे, आ, मोना के जो भाई है वो लोग सुभोजीत को गोदी में उठा के यहाँ से अंदर लेके जाएंगे। एक बहुत ही प्यारी फ़ोटो यहाँ पे हमारी आई है, वो फ़ोटो भी मैं यहाँ पे अटैच कर दूँगी, आप लोग देखना। इसके साथ और भी काफ़ी सारे रिचुअल्स हुए थे, बट मैंने और किसी रिचुअल में पार्टिसिपेट नहीं किया था क्योंकि ना काफ़ी सारे तत्व वगैरह आए थे, उन सबको मैं अरेंज करवा रही थी अंदर। तो चलो वो सब भी आपके साथ अभी मैं शेयर करती हूँ। मोना के जितने भी कज़न ब्रदर हैं उन सब ने मिलके सुभोजीत को गोदी में ही लाया था, लेकिन आ, हमारा जहाँ पे सिटिंग एरिया बनवाया गया था बारातियों को बैठाने के लिए, वो थोड़ा सा ना रोड से नीचे है, तो सुभोजीत को अभी चल के ही अंदर आना पड़ रहा था। सुभोजीत के आने से पहले तक मोना अभी यहीं पे बैठी हुई थी, लेकिन अभी वो चली गई थी घर के अंदर क्योंकि वो लोग अभी एक दूसरे को नहीं देख सकते। एक रिचुअल होता है जिसको हम लोग बोलते हैं शुभ दृष्टि, उस टाइम पे दोनों एक दूसरे को देखेंगे। तो यहाँ पे सुभोजीत बैठेंगे और मोना भी है घर के अंदर। और ये सारे तत्व यहाँ पे मोना के ससुराल वाले लेके आए हैं, तो बस इन सबको मैं यहाँ पे अरेंज करवा रही थी ताकि अच्छे से कैमरा में फ़ोटोज़ वगैरह आ जाएं। ये सारे तत्व मोना के ससुराल वाले लेके आए हैं। तो एक व्लॉग में मैंने आपको दिखाया था कि हम लोग उनके लिए तत्व पैक कर रहे थे, जो कि हम लोग जब जाएंगे रिसेप्शन में उस टाइम पे लेके जाएंगे। और अभी उनका टाइम है कि वो लोग हमारे लिए तत्व सेंड करें। तो यहाँ पे ना मोस्टली जो साड़ीज़ वगैरह दिख रही है वो सब हम लोग के लिए सेंड किया गया था। बाकी इसमें काफ़ी सारे स्वीट्स आए थे और सबसे इम्पॉर्टेंट फ़िश, बंगाली में फ़िश बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। एंड मोना के भी काफ़ी सारे सामान इसमें थे। बारातियों का welcome करने के बाद अभी हमारे घर के जेंट्स आ गए हैं जामाई को आशीर्वाद करने के लिए। आशीर्वाद का जो ट्रेडिशन होता है ना, बहुत लोगों का शादी से पहले ही किया जाता है, मतलब प्रॉपर ऐसे अनुष्ठान के साथ ही किया जाता है वो भी। बट हमारे यहाँ पे ट्रेडिशन है कि शादी वाले दिन में ही आशीर्वाद किया जाता है।
एक साइड पे यहाँ पे सुभोजीत को सब आशीर्वाद कर रहे थे, दूसरी साइड पे मोना का भी आशीर्वाद चल रहा था जो कि अभी मोना के फादर इन लॉ कर रहे हैं। सुभोजीत का आशीर्वाद हो रहा है जहाँ पे शादी होने वाली है वहीं पे बैठ के, और दूसरी साइड मोना को यहाँ पे स्टेज पे बैठा के आशीर्वाद किया गया था। ये मोना के फादर इन लॉ थे जो कि मोना को आशीर्वाद कर रहे थे। और अभी रात के साढ़े बारह बज रहे थे और हम लोग आ गए थे खाना खाने के लिए, मैं, मम्मी और पायल। और दूसरी साइड पे यहाँ पे सारे रिचुअल्स चल रहे थे जो कि मैं आपको फ़ोटोज़ के थ्रू से ही बताती हूँ। तो सबसे पहला जो रिचुअल आपने देखा उसको बोलते हैं शुभ दृष्टि, जिसमें मोना की दोनों दादू ने मिलके मोना को लाया था और शुभोजीत के मुंह पे एक मतलब कपड़ा ऐसे डाला गया था ताकि वो उसको नहीं देख सके और फिर दोनों एक दूसरे को देख पाएंगे जब मोना पान के पत्ते हटाएगी। एंड उसके बाद फिर माला बदल हुआ और उसके बाद अभी एक एक करके बाकी सारे जो भी नियम वगैरह होते हैं वो सब कुछ चल रहा था। खाना खाने के बाद थोड़ी देर के लिए हम लोग वहीं पे बैठे हुए थे और अभी बज रहे हैं रात के दो। तो हम लोग आ गए हैं घर। रूम की हालत बहुत ख़राब थी, बहुत गंदगी हो गई थी रूम में, क्योंकि सारे लोग यहाँ पे बैठ के नाश्ता वगैरह कर रहे थे, तो कहीं पानी का ग्लास, कहीं कॉफ़ी का कप, वो सब कुछ गिरा हुआ था। अभी दोनों ने मिलके पूरे रूम को अच्छे से क्लीन किया, झाड़ू लगाया, पोछा भी लगाना पड़ा क्योंकि कहीं पे कहीं पे कॉफ़ी भी गिरी हुई थी। और उसके बाद हमने साड़ी वगैरह अपना चेंज किया, सारी ज्वेलरीज उतारे और अभी बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील कर रही थी। आज का जो हेयर स्टाइल था ना, हमने फ्लावर वगैरह लगाया था बालों पे, जिस वजह से काफ़ी सारे क्लिप्स हमें लगाने पड़े थे, तो एकदम से ना पूरे बाल स्टक हो गए ऐसा लग रहा था। अभी काफ़ी ज़्यादा अच्छा फील हो रहा था। हल्दी वाले दिन से ही सोच रही थी नेल्स लगवाने का, लेकिन टाइम ही नहीं मिल पा रहा था। तो अभी जाके फाइनली टाइम मिला है तो सोचा कि चलो नेल्स लगा लेते हैं। शादी तो वैसे पार हो ही गई है, बट अभी रिसेप्शन बाकी है। तो यहाँ पे पायल मेरी हेल्प कर रही थी, हेल्प एक्चुअली मैं ही उसका कर रही थी, बाकी सारा काम उसी ने किया है, मैं बस स्टिक कर रही थी नेल्स को। तो यहाँ पे उसने अच्छे से फाइल वगैरह कर दिया था, नेल पेंट वगैरह लगा दिया था। पायल ने अपने नेल्स पे एक्सटेंशंस करवाए हैं। तो यहाँ पे मेरी सासू माँ पूछ रही थी कि ये नेल्स तो ऐसे लग जाते हैं, बट तुमने जो एक्सटेंशंस करवाए हैं उसका क्या प्रोसीजर होता है। तो यहाँ पे पायल उनको पूरे अच्छे से समझा रही थी कि क्या क्या प्रोसेस होता है। हमेशा से ही ना मुझे बड़े बड़े नेल्स रखना, अच्छे से नेल पेंट लगा के रखना अच्छा लगता था, लेकिन आफ्टर बेबी ये आदत मेरी बिल्कुल छूट गई है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मेरे नेल्स पे कहीं उनको लग ना जाए। और यहाँ पे भी मैंने नेल्स का साइज़ मीडियम ही रखा था। ये जो ग्लू थी काफ़ी अच्छी क्वालिटी की थी, नेल्स मेरे खुद से रिमूव नहीं हुए थे, मैंने ही हटा दिए थे रिसेप्शन के बाद, क्योंकि मुझे थोड़ा सा अनकम्फर्टेबल लग रहा था।
नेल्स वगैरह लगाने के बाद हमने नेल पेंट लगाया और उसके बाद हमने बिस्तर वगैरह बनाया ताकि दो तीन घंटा भी सब मिलके रेस्ट कर सके। तीनों बच्चे बड़ों माँ के साथ एक छोटे से बेड पे सोए हुए थे और उनको अच्छे से हमने ड्रेसेस वगैरह चेंज कराया, फुल स्लीव्स का पहनाया, अच्छे से सबको ब्लैंकेट वगैरह दे दिया था ताकि ठंडी ना लग जाए। और साथ साथ में इधर रिचुअल्स वगैरह भी चल रहे थे। तो चलो इसी के साथ आज का छोटू सा व्लॉग मैं यहीं पे एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया है। पसंद आया है तो लाइक बटन ज़रूर हिट करना। मिलते हैं बहुत ही जल्द नए व्लॉग के साथ।